सुप्रभाद दोस्तों आपका दीवा की दुनिया में स्वाधत है और आज आप सब सोच रहे होंगे कि मैं हिंदी में क्यों बात कर रहे हूं क्योंकि आज हिंदी दिवस है और मैंने सोचा कि हमें कुछ तो करना चाहिए ना अपने चानल पे हिंदी दिवस पे तो आज हमें मुझे लग रहा था दीवा ने तो बताया ही नहीं कि आज मेरी मम्मा भी मेरे साथ हाई तो हमने आज हिंदी दिवर्स है दोस्तों और हिंदी दिवर्स 14 सितंबर को हरवर्ष मनाया जाता है तो जैसा कि हिंदी हमारी मदर टंग है एड लग हिंदी हम्में हिंदी से बहुत प्यार करते हैं सो मुझे लगा दीवर्स मैंने प्लान किया कि ममा हमें अपने चैनल पर कुछ लिए भी करना चाहिए तो हमने ये अक्टिविटी प्लान की और आज हम इसे बहुत ज़ाद मज़ा आएगा तो दीवा इसका नाम बता क्या नाम है हमारी अक्टिविटी का बूजो तो जाने बूजो तो जाने और इसमें मेरी मारी थोड़ी बहुत सारी पहिली पुचूंगी और उसमें पुछ सारी टॉफ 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 भी होंगी I hope I can win this challenge yes दीवा ट्राइकरेगी की दीवा ये सारी पहिलिया मुझे बता पायो अगर दीवा को मैं हर पहिली के लिए 20 सेकंद जोनगी हर पहिली के लिए और अगर दीवा ने 8 आउट और 10 अगर दीवा को दस में से 8 नमबर मिले तो मैं दीवा को देने वाली हूं उसकी फेवरिट जो दिवा सही बताएगी, मैं टेक करूंगी, दिवा रॉंग बताएगी, तो मैं क्रॉस करूंगी, and then in the end में total निकालेंगे कि दिवा ने कितनी सही बताएगी, तो यही मेरी पहेलिया, पहेलियों के लिए सुस्तार करते हैं, चलो, जिहां से सुनो दिवा, चीक है, अपना स्प्राइमर के साथ रेडी रहना, ओके, तो मेरी पहली पहेली है दिवा, नाप को पकड़ कर खीचता है कान, कोई नहीं इसे कुछ कहता, बताओ उसका नाम, यह हमारे घर में भी है, मैं दुबारा बोल रहे हूं, नाप को पकड़ कर खीचता है कान, कोई नहीं इसे कुछ कहता, बताओ, यह सश्मा, जो पापा पहनते हैं, तो दिवा, यू गट वन पॉइंट, दिवा को वन पॉइंट मिल गया, जो चे, नाव, दूसरी पहेली, खाने की ऐसी कौन सी चीज है, जो हम खा भी सकते हैं, पी भी सकते हैं, और जला भी सकते हैं, यह हम अपने घर में बहुत यूज करते हैं, दिवा मम्मा किसी आपको पता है, जो बहुत अच्छी बात है, सोचो, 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 और मेरी जो थर्ड पहली है, वो है, सफेद मेरा शरीर, पूछ मेरी हरी, खाने की हूँ मैं चीज, बताओ मैं कौन, सफेद मेरा शरीर, मूली, सफेद मेरा शरीर, पूछ मेरी हरी, खाने की हूँ मैं चीज, बताओ मैं कौन, मूली, तो दिवा ने तीनों सो ही बता दिये, ओके, सो आप चो चौती पहली है, वो मुझे दिवा के ल मन भरी थी, राजा जी के बाग में दुशाला ओडे खडी थी. दुशाला का मैं में नीनिंग बता देती हूं, like दुपट्टा, okay? So, हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में दुशाला ओडे खडी थी. Start your timer, 20 seconds. Yes, I am starting with. Sure. ग्या हो सब्सक्राइब. हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में दुशाला ओडे खडी थी. गो दुबा? 15 seconds, no. 7, no, no, 3, no. दीवा lost it. दीवा को आंसर नहीं आया, 20 seconds are over. और इसका जो आंसर है, वो है भुट्टा, कौन? कौन, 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 कौन. हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में दुशाला ओडे खडी थी. उसने बहुत सारे वो क्लोट्स पहने होते हैं न, जो हमें उतारने पढ़ते हैं, उसे खाने ते से पहले. कौन को अपनी last challenge में भी उता है? तो cross, one cross for दीवा. ओके. चलो, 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 next, next, next. चलती हूं, पर पैर नहीं है. और जब दोनों हातों से चलती हूं, तो अपना मूँ छुपाए रखती हूं. बताओ मैं कौन? चलती हूं, पर पैर नहीं है. पूरे दिन चलती हूं, मैं पट मेरे पैर नहीं है. और जब मैं चलती हूँ ना तो दोनु हातों से चलती हूँ और अपना मूँ छुपाई रखती हूँ घड़ी? घड़ी! येस! घड़ी! 10 सिकिंद और लाइट 10 सिकिंद और लाइट I was thinking, मैं सोच रही थी घड़ी सही है क्या? मैं confused रही थी कि घड़ी चल थो नहीं पाती है अना उसके पैर होती है बट घड़ी चलती है, तभी तो वह में टाइम बताती है चलो आगे बढ़े है 6 नमबर चटी पहेली है ऐसा कौन सा पेड़ है जिस पर पानी उगता है कोकलेट्री मैंने इस पहेली को 16 सेकंड्स में कर लिया है चल पाई श्रीवा चलो आगे बढ़े हमारी जो 7 नमबर की पहेली है वो है एक कौन सी ऐसी जगा है जहां अमीर हो या गरीब हो उन्हें कटोरी लेकर ही खड़े रहना पड़ता है गोलगप्पे की दुकान पर चाय कोई अमीर जाए चाय कोई करीब जाए उसे कटोरी लेकर ही काना पड़ता और कड़े रहना पड़ता है तो दीवा को 1 करेक्ट मिल गया है दीवा को अभी तक 1 क्रॉस मिला है तो 6 और राइट तो दीवा को मुझे लग रहा है चोकलेट मिलने वाली है तो आगे बढ़ते है तो अमेरे 8 नंबर की जो पहली है वो है पानी से निकला पेड एक पत्ता नहीं पर डालनेक इस पेड की ठंडी छाया बैठ के नीचे उसको पाया पानी से निकला एक पेड मुझे इसका आंसर पता है हिंडी मेरी बदा उसका शब्सक्राइब ठंग करो अच्छा टेक यो टाइम ठंग करो नहीं तो आफे ममा को इंग्लिश में भी बता सकते हो अधर पता है बर से कुछ शुरू होता है अच्छा मैं आपको हिंड देती हूँ फर से शुरू होता है फर फर फवर अच्छा इंग्लिश में बता दू फांटेन मैं बिना टाइन इस टार्ट नहीं गया था ओके सो की नो प्रॉब्लम इंग्लिश में फांटेन और हिंदी में हम इसको बोलते हैं फवरा पानी से निकला पेड एक मैंने फर फर भूल दिया पत्ता नहीं परडालने इस पेड की ठंडी ठंडी चाया जो इसके नीचे बैठता है उसने उसको पाया सो आपको चलो मैं राइड दे देती हूं क्योंकि आपने इंग्लिश में मुझों से सही बता दिया था हिंदी में उसको हम फवारा बोलते हैं सो नाइन नंबर पे आते हैं ये पहीलिया बहुत पुछ के जोते हैं खुई-खुई नाइन नंबर की भी मुझे ध्यान से सुनना ठीक है इजी हो जाएगी अगर आप ध्यान से सुनोगे तो मैं बिना पूछ का चौप आया चौप आया मींस जिसके चार पैर होते हैं हिले ना डुले ना कुछ खाए सोने के काम आए सोने के काम आए बैड हिंदी में बताओ परसे होता Frank पलंग पलंगा पलंग होना चार पैर का होते हैं ना हिलते हैं न डुलते हैं बिना पूछ पूछ का होता है अर रह के हमारे सौने के काम आता है अब जो हमारी आखी पहीली है वो है दीवा ने अपनी चॉकलेट तो फाइनल कर ली है क्योंकि she got eight right उसको आठ तो सही मिल गए है so ten number पे है मैं फूल भी हूँ मैं फल भी हूँ मैं बिठाई भी हूँ बताओ मैं कौन हूँ ब्राउन रस गुलाव बट आपको दीवा मैं राई तब ही दूँगे आपको इसका नाम बताना पड़ेगा क्योंकि उसमें फूल का भी नाम आना है फल का भी नाम आना है और वो इट मिठाई ली है ब्राउन रस गुला तो है बट उसको हिंदी में क्या कहते है गुलपा नहीं गुलाब जामून भीवा गुलाब जामून भीक वूल जामून पल अर चब गुलाब जामून को मिक्स किया तो ये साल मिठाई बन जा तो दीवा मैं इस sama मुझे बस तो बस ड़ दोवा लेगी तो दीवा को मिले तेन में से एट-दस में से आज अर आपना एक्जान में अच्छा है तो मुझे तो बहुत मज़ा आया दीवा से पहलिया पूछने में हम ऐसी एक्टिविटीज के साथ बार-बार आते रहेंगे फ्रेंगे और अभी जैसे वैलिंटाइन्स दे पे और और अ एक new series शुरू करने जारी है अपने चैनल पर वह हमारा English Vocab Building So guys, वह भी आज यह कल से start हो जाएगा So please, वह आज से ही start हो जाएगा वह सबके लिए बहुत अच्छा है Because for learning English, it's very important to build our vocabulary So वह भी हम अप चल्दी share करने वाले हैं And please guys, ऐसे ही प्यार और सपोर्ट देते रहना दीवा को And now we will meet you in the next video But don't forget to hit like, hit that like button and subscribe to my channel Bye guys Bye Bye dosto